जय हिंद फ्रेंड्स। आज हम लोग जो हमारा 10th क्लास का Mathematics की सीरीज चल रही थी उसके अगले टॉपिक की ओर बढ़ेंगे। अभी तक हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो था ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री के हमारे दो लेक्चर्स हो गए हैं, जिनमें कि हमने ये बताया कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो क्या होते हैं और उन रेशियो की किसी स्पेसिफिक एंगल पर वैल्यूज़ क्या होती हैं। वो वैल्यूज़ आपको याद रखनी है, वो पूरा चार्ट याद रखना है। अगर आप साइन का याद रख लेंगे तो बाकी सारे रेशियो उसी से निकल आते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ क्या होती हैं। ठीक, तो नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़। इनको Hindi में बोलेंगे त्रिकोणमितीय सर्वसमिकाएं। आइडेंटिटी को Hindi में बोलते हैं सर्वसमिका। ठीक, तो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज, आइडेंटिटीज होती क्या है पहले ये जान लीजिए। आइडेंटिटीज वो होती हैं जो x या ये कहिए अननोन के किसी भी वैल्यू पर सेटिस्फाई या Hindi में संतुष्ट होती हैं। जैसे अभी हम डिराइव भी करेंगे, आपने एक पढ़ा होगा sine square theta plus cos square theta is equal to one. यहाँ पर आप थीटा की कोई भी वैल्यू रखिए, जीरो से लेकर के इनफाइनाइट तक, ये रिलेशन होल्ड करेगा, मतलब लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों हमेशा इक्वल होंगे। ऐसी इक्वेशंस को बोलते हैं आइडेंटिटीज। तो ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज वो होती हैं जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के द्वारा बनती हैं और वो एंगल की किसी भी वैल्यू पर क्या करेंगी, होल्ड करेंगी। कुछ रिस्ट्रिक्शंस आएंगी, वो हम आगे देखेंगे कि कौन-कौन सी रिस्ट्रिक्शंस आएंगी। ठीक, चलिए ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, आइडेंटिटीज जो होती हैं उनको डिराइव करने के लिए हम एक ट्रायंगल बना लेते हैं।
ये ट्रायंगल है ए बी सी और इसमें क्या है, एंगल बी है 90 डिग्री का, ठीक। ये एंगल मान लेते हैं ए दिया है, आप इसको ए भी मान सकते हैं, थीटा भी मान सकते हैं, और ये एंगल है सी। एंगल बी क्या है, 90 डिग्री। तो अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम यहां से लिखूं तो क्या लिखूंगा, A C square is equal to A B square plus B C square, यही लिखूंगा। इस पूरे इक्वेशन को ए सी से डिवाइड कर दीजिए, तो लिखिए डिवाइड, डिवाइड का मतलब भाग देना, divide equation by A C square. A C square से क्या कर दीजिए, पूरे इक्वेशन को डिवाइड कर दीजिए। तो A C square divided by A C square is equal to A B divided by A C का square plus B C divided by A C का square. A C by A C one, A B by A C क्या है, ये है ए बी और ये है A C. A B by A C इस एंगल ए के लिए क्या है, कॉस, क्योंकि एंगल ए के लिए ए बी क्या है, बेस, बेस बाई हाइपोटेन्यूज क्या है, कॉस। तो इसको लिखेंगे कॉस ए इसका whole square plus B C, B C क्या है एंगल ए के लिए, एंगल ए के लिए है साइन, तो साइन ए का होल स्क्वायर। इसी इक्वेशन को लिख सकते हैं cos square A plus sine square A is equal to one. ये फर्स्ट आइडेंटिटी है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी। अब ये देख लेते हैं कि ए की वैल्यू कौन कौन सी है। अगर ए जीरो है तो साइन जीरो का मान जीरो और कॉस जीरो का मान वन, मतलब ये होल्ड कर रहा है, ए इज इक्वल टू जीरो पर ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो रहा है। अगर ए नाइन्टी है, ए नाइन्टी है तो साइन नाइन्टी का मान वन और कॉस नाइन्टी का मान जीरो, मतलब नाइन्टी पर भी होल्ड कर रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि जो एंगल है यहाँ पर वो जीरो या जीरो से बड़ा होना चाहिए और नाइन्टी के इक्वल या नाइन्टी से कम होना चाहिए। यही रिस्ट्रिक्शंस है कि ए की किसी भी वैल्यू पर ये होल्ड करेगा, चाहे जीरो हो नाइन्टी हो। जीरो और नाइन्टी क्यों हमने लिया, क्योंकि जीरो और नाइन्टी ये एक दूसरे को रिफ्लेक्ट करते हैं। कैसे रिफ्लेक्ट करते हैं वो जान लीजिए।
ये है जीरो, ये है नाइन्टी, नाइन्टी में फिर नाइन्टी करेंगे तो वन एट्टी, तो जो वन एट्टी है वो क्या है, एक जीरो का अपोजिट, और वन एट्टी के बाद नाइन्टी जोड़ेंगे तो ये क्या आएगा टू सेवेंटी, और टू सेवेंटी के बाद नाइन्टी जोड़ेंगे तो थ्री सिक्सटी। तो अगर कहा जाए जीरो थ्री सिक्सटी, ये वन एट्टी के क्या है, जस्ट अपोजिट साइड, तो जो वैल्यू जीरो में होगी वही वन एट्टी में होगी, जस्ट अपोजिट साइड। और ये 90 किसको रिप्रेजेंट करेगा, 270 को, तो ये 90 का किसका रिफ्लेक्शन देगा, 270 का। इस वजह से हमने केवल और केवल इन दो वैल्यू पर देख लिया। अगर चीज़ें इन दो वैल्यूज पर होल्ड करेंगी तो बाकी किसी भी वैल्यूज पर होल्ड करेंगी। तो हमारे पास ये ध्यान रखिएगा, इस सिंबल का मतलब ये है कि ए जीरो के बराबर है या जीरो से बड़ा है, और ये सिंबल इक्वल को दिखाता है। और ये जो ये नोक जिधर होगी वो उस वैल्यू की बात की जा रही है। यहाँ पर क्या है, 90 इस ए से बड़ा है या इक्वल है, ठीक। तो ये आइडेंटिटी कब होल्ड करेगी, जब ए की वैल्यू जीरो से 90 के बीच में होगी या जीरो और 90 के बराबर होगी, ठीक। चलिए अब इसी इक्वेशन को मैं क्या करता हूं, अभी हमने ए सी से भाग किया, अब जरा एक बार ए बी से भाग दे देते हैं और एक बार बी सी से। तो सबसे पहले अब ए बी से भाग देंगे, तो divide equation by A B square, divide कर दीजिए, तो A C by A B one, B C by A B, B C ये है और ए बी ये है। इस एंगल ए के लिए ये क्या है, परपेंडिकुलर, और ये क्या है, बेस, तो ये बन जाएगा tan, tan square A. A C क्या है, ये हाइपोटेन्यूज, और ए बी क्या है, एंगल ए के लिए बेस, बेस है ना, तो हाइपोटेन्यूज डिवाइडेड बाई बेस, ये कॉस का उल्टा है, तो सेक, सेकेंड आइडेंटिटी ये बनी। यहां पर कंडीशन क्या होगी, अगर मैं ए की वैल्यू जीरो रखता हूं तो ए की वैल्यू जीरो रखते ही टेन जीरो की वैल्यू जीरो और सेक जीरो की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। तो one is equal to one, A is equal to zero पर ये इक्वेशन होल्ड करेगा। A is equal to ninety रखता हूं तो A is equal to ninety रखने पर सेक 90 की वैल्यू जीरो और tan 90 की वैल्यू इनफाइनाइट। क्यों? क्योंकि tan 90 डिफाइंड नहीं है। तो यहाँ पर क्या है कि इस पर ये होल्ड नहीं करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन क्या है कि a या तो जीरो से बड़ा हो या जीरो के बराबर हो, लेकिन a कभी भी 90 के बराबर नहीं हो सकता, हमेशा 90 से क्या रहेगा, कम। ये कंडीशन याद रखिएगा कि ये कंडीशन कहाँ पर होल्ड करती है, जब a जीरो से बड़ा हो या बराबर हो लेकिन 90 से छोटा हो। अगर a 90 हो गया तो 90 पर ये डिफाइंड नहीं है, इनफाइनाइट चला जाता है। जब इनफाइनाइट चला जाता है तो ये इक्वेशन होल्ड नहीं करेगी। बात समझ में आ गई? ठीक, तो ये हुई दूसरी आइडेंटिटी। तीसरी आइडेंटिटी निकालने के लिए अभी हमने ए बी से डिवाइड किया है, अब क्या कर दीजिए, बी सी स्क्वायर से डिवाइड कर दीजिए। रटिएगा नहीं इनको, चीज़ें आराम से समझ में आ जाएंगी, कभी भूल जाइएगा तो ऐसे ही डिराइव कर लीजिएगा, प्रैक्टिस करते करते आ जाएगा। तो divide equation by B C square, divide कर दीजिए तो ए सी बाई बी सी का square is equal to A B by B C plus one. A C by B C है क्या? ए सी हाइपोटेन्यूज और बी सी क्या है, परपेंडिकुलर। किसके लिए? ए के लिए। तो हाइपोटेन्यूज डिवाइडेड बाई परपेंडिकुलर क्या हो जाता है, cosec square is equal to A B by B C, A B by B C, A के लिए ये है बेस और ये है परपेंडिकुलर, तो बेस बाई परपेंडिकुलर होता है कॉट। यहां पर देख लेते हैं, अगर ए की वैल्यू जीरो है, ए की वैल्यू जीरो का क्या मतलब है कि ये zero cot zero, cot zero क्या होता है, infinite, cot zero not defined, और जब डिफाइंड नहीं है तो ये इक्वेशन होल्ड नहीं करेगा। और ए अगर 90 है, ए 90 होने पर ये जीरो, ये 90, कॉसेक 90 1, तो 1 इज इक्वल टू 1, मतलब ये इक्वेशन होल्ड करेगा। तो यहाँ पर ए में क्या रिस्ट्रिक्शन है कि ए हमेशा जीरो से बड़ा होना चाहिए लेकिन जीरो के बराबर कभी नहीं हो सकता, और 90 या 90 के इक्वल, 90 के इक्वल या 90 से कम, ये कंडीशन है। कैसे निकली ये कंडीशन, समझ में आ गई बात? ये कैसे निकली ये देख लीजिए कि कहां पर ये इनफाइनाइट नहीं जा रहा है, जहां पर इनफाइनाइट जाएगा वहां पर ये इक्वेशन होल्ड नहीं करेगी। ठीक, चलिए अब हमारे पास तीन आइडेंटिटीज हैं और वो तीन आइडेंटिटीज क्या हैं?
पहली आइडेंटिटीज है sine square theta plus cos square theta is equal to one. दूसरी है sec square theta is equal to one plus tan square theta. वहाँ पर ए था, आप बी भी कर सकते हैं, सी भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी, कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पर, थीटा अल्फा बीटा गामा, बस जो लिखिएगा वो सभी में सेम लिखिएगा। और तीसरी इक्वेशन थी cosec square theta is equal to one plus cot square theta. ये तीन आइडेंटिटीज आपको याद रखनी है। ये आइडेंटिटीज जब ए जीरो और नाइन्टी के बीच में या बराबर हो तब भी होल्ड करेगा, ये जीरो से बड़ा हो और नाइन्टी या नाइन्टी के इक्वल हो, सॉरी जीरो के बराबर हो या नाइन्टी से छोटा हो, और ये जीरो से बड़ा हो और नाइन्टी या नाइन्टी के नाइन्टी के इक्वल हो या नाइन्टी से कम हो। ये कंडीशंस जरूर याद रखिएगा, ठीक। चलिए अब आ जाते हैं क्वेश्चंस पर। अपनी एनसीईआरटी खोल लीजिए, एक्सरसाइज ट्रिग्नोमेट्री की लास्ट वाली एक्सरसाइज चैप्टर एट में, चैप्टर एट ही हमारा चल रहा था। सबसे पहले एग्जाम्पल से शुरू करते हैं। Question number nine, cos A tan A sec A को साइन ए के टर्म्स में, पदों में मतलब टर्म्स में लिखिए। तो sine square A plus cos square A हमने क्या पढ़ा है, वन। तो cos square A is equal to क्या हो जाएगा, one minus sine square A. तो कॉस ए की वैल्यू साइन ए में क्या आ जाएगी, under root one minus sine square A. ये तो हुई कॉस ए की वैल्यू। टेन ए की वैल्यू निकालिए। टेन ए क्या होता है, sine by cos, sine A divided by cos A. Sine A के टर्म में लिखना ही था तो साइन ए साइन ए है, और कॉस ए की वैल्यू साइन ए के टर्म में क्या हो जाएगी, under root one minus sine square A. ये आपका आंसर। फिर क्या कह रहा है, फिर कह रहा है सेक ए।
सेक ए निकाल दीजिए। सेक ए क्या होता है? वन अपान कॉस ए, और कॉस ए की वैल्यू आप निकाल चुके हैं क्या? Under root one minus sine square. आपका आंसर आ गया। डायरेक्ट क्या है? आइडेंटिटीज का इस्तेमाल करना है, रटना नहीं है। सिद्ध कीजिए कि this is equal to one. कोई कितना भी कॉम्प्लेक्स इक्वेशन हो उसको साइन और कॉस के टर्म में ले जाइए। लेफ्ट साइड में लिख रहा हूं इसकी क्या है? Sec A one minus sine A और sec A plus tan A. इसको साइन और कॉस के टर्म में ले जाइए, कितनी भी कॉम्प्लेक्स इक्वेशन हो। तो सेक ए को क्या लिखेंगे? One upon cos A, one minus sine A already है। सेक ए को लिख दीजिए one upon cos A plus sine A divided by cos A. तो ये क्या हो जाएगा? One upon cos A, one minus sine A, denominator same है तो न्यूमरेटर अगर हर सेम हो तो अंश आपस में जुड़ या घट जाते हैं। अगर यहाँ पर जोड़ का साइन है प्लस का तो जुड़ जाएंगे, डिवाइडेड बाई डिनोमिनेटर है कॉस ए। तो कॉस ए और कॉस ए क्या हो गया? कॉस स्क्वायर ए। और ये क्या लिखा है? A minus B, A plus B, A square minus B square. One minus sine square A क्या होता है? कॉस स्क्वायर ए। अब cos square A divided by cos square A, ये क्या हो जाएगा? One is equal to right hand side, hence proved. कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछिए। कितनी भी कॉम्प्लेक्स इक्वेशन दी हो उसको हमेशा साइन और कॉस के टर्म में ब्रेक कर दीजिए। जैसे ही आप ब्रेक करेंगे और सॉल्व करते जाइए आपको वैल्यू मिल जाएगी। इलेवेंथ नंबर, इलेवेंथ नंबर क्या कह रहा है? Cot A minus cos A divided by cot A plus cos A is equal to cosec A minus one और कॉसेक ए प्लस वन। आप दोनों साइड से सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले देते हैं लेफ्ट हैंड साइड। कॉट को लिख दीजिए cos A divided by sine A minus cos A, cos A divided by sine A plus cos A. ये क्या हो जाएगा? Cos A minus cos A sine A divided by sine A. क्या किया हमने? क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। सिमिलरली यहाँ पर cos A plus cos A sine A divided by sine A. कहीं कोई दिक्कत? ठीक। यहाँ से कॉस ए कॉमन ले लीजिए तो क्या बचा? One minus sine A divided by sine A into, इसको रिवर्स कर दीजिए, ये हो जाएगा साइन ए। यहाँ से कॉस ए कॉमन ले लीजिए तो क्या बचा? One plus sine A. Sine A से sine A cancel, cos A से कॉस ए कैंसिल, क्या हुआ? One minus sine A divided by one plus sine A. यहाँ पर क्या लाना है? कॉसेक। तो साइन और कॉसेक में क्या रिलेशन है? साइन ए को लिख दीजिए वन अपान कॉसेक ए, तो वही आ जाएगा जो ऊपर लिखा है राइट हैंड साइड में, यही आपका आर एच एस है। साइन कॉस में लिखने के बाद जिसमें आपको निकालना हो उस रेफरेंस में आप चेंज कर दीजिए। अगर यहाँ पर इतने से ही छोड़ देते हैं तो फिर राइट हैंड साइड सॉल्व कीजिए, राइट हैंड साइड में अभी आपको यही आ जाएगा जब इसको साइन में तो ब्रेक करेंगे। फिर आप कर दीजिए कि left hand side is equal to right hand side, hence proved. ठीक, एक्सरसाइज 8.3, एक्सरसाइज 8.3 क्या कहती है? एक्सरसाइज 8.3 ये कहती है फर्स्ट क्वेश्चन कि त्रिकोणमितीय अनुपात sine A, sec A, tan A और कॉट ए के पदों में व्यक्त कीजिए। साइन ए को sec A, sine A, sec A, tan A को कॉट ए के पदों में व्यक्त कीजिए। ठीक है, तो टेन ए डायरेक्ट क्या हो जाएगा? वन बाई कॉट ए, ये तो पता ही है। सेक ए, तो sec square A is equal to one plus tan square A, तो one plus cot square A, तो sec A is equal to क्या हो जाएगा? Under root cot square A plus one divided by cot square A, ये सेक ए हो गया। साइन ए क्या हो जाएगा?
Sine A is equal to under root one minus cos square A, ये होता है। और कॉस स्क्वायर ए की जगह one upon sec square A, तो ये क्या हो जाएगा? Sec square A minus one divided by sec square A. Sec square A की वैल्यू रख दीजिए। सेक स्क्वायर ए की वैल्यू क्या हो जाएगी? सेक स्क्वायर ए की वैल्यू आपको पता है क्या? One plus one divided by cot square A minus one divided by one plus one by cot square A, one से वन कैंसिल, तो ये क्या हो गया? Under root one upon cot square A divided by one plus cot square A divided by cot square A, तो ये क्या हो गया? Under root one upon one plus cot square A. ये हो गया साइन स्क्वायर ए की, साइन ए की वैल्यू। ठीक है, जिसके टर्म में लिखना है उसी के टर्म में आप रिप्रेजेंट करते चले जाइए। Question number two, question number two क्या कह रहा है? एंगल ए के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को सेक ए में लिखना है, सेक ए के टर्म में। तो कॉस ए क्या हो जाएगा? One by sec A. Cos A पता चल गया तो साइन ए क्या हो जाएगा? Under root one minus cos square A, तो ये क्या हो जाएगा? Under root one upon sec square A. Sine और कॉस पता है तो टेन ए क्या हो जाएगा? Sine A divided by cos A. Sine A की वैल्यू क्या है? वन बाई सेक ए, तो ये क्या हो जाएगा? Under root sec square A minus one divided by sec A into sec A by one. तो टेन ए क्या हो जाएगा? Under root sec square A minus one. अगर टेन ए ये है तो कॉट ए क्या हो जाएगा? One divided by tan A.
sec square A minus one, और कॉसेक ए क्या हो जाएगा, one divided by sine A, तो वन डिवाइडेड बाई या ये कहिए sec A under root sec square A minus one, ये आपका आंसर। हर एक एंगल को हमने सेक ए में लिख दिया। ये तभी आप कर पाएंगे जब आपको फार्मूला याद हो। थर्ड नंबर, थर्ड नंबर क्या कहता है, nine nine sec square A nine tan square A. Sec square A is equal to क्या आइडेंटिटी पढ़ा है आपने, one plus tan square A. यहाँ पर जाकर के पुट कर दीजिए तो nine one plus tan square A minus nine tan square A nine, ये आपका आंसर है। ठीक, इसको देखना है तो इसको क्या कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए ओपन करके। Second number one plus tan theta plus sec theta, one plus cot theta minus cosec theta. क्या कीजिए, one plus sine theta divided by cos theta plus one upon cos theta, one plus cos theta divided by sine theta minus one upon sine theta. ये क्या हो जाएगा, cos theta plus sine theta plus one divided by cos theta, और ये क्या हो जाएगा, sine theta plus cos theta minus one divided by sine theta. यही होगा, मल्टीप्लाई कर दीजिए। ये लिखा है ए प्लस बी और A minus B, A square minus B square divided by cos theta into sine theta. Open कर दीजिए, ओपन करेंगे तो क्या मिलेगा, A square plus B square plus two A B. इसकी वैल्यू क्या होती है, वन, तो ये और ये cancel, sine theta cos theta, sine theta cos theta cancel, तो क्या बचा, टू, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, टू। ठीक, सिमिलरली इसको ओपन कर दीजिए, साइन और कॉस के टर्म में ला करके ओपन कर दीजिए। साइन और कॉस के टर्म में ला करके ओपन करेंगे तो थर्ड वाला sec A plus tan A one minus sine A, तो one by cos A plus sine A divided by cos A, one minus sine A. ये क्या लिखा है? One plus sine A divided by cos A into one minus sine A. ये क्या लिखा है? A plus B, A minus B, A square minus B square. One minus sine square A is equal to cos square A cos A, ये स्क्वायर कैंसिल, तो बचा क्या? कॉस ए है कहीं कॉस ए? डी नंबर। ठीक, सिमिलरली फोर्थ, फोर्थ अगर सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा? One plus tan square A और one plus cot square A. One plus tan square A आपने पढ़ा है क्या होता है? सेक स्क्वायर ए, और one plus cot square A आपने पढ़ा है क्या? Cosec square A. Sec square A को लिख दीजिए one upon cos square A और कॉसेक स्क्वायर ए को लिख दीजिए one upon sine square A. तो ये क्या हो जाएगा? टेन स्क्वायर ए है कहीं? डी ऑप्शन। ठीक, चलिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित सर्वसमिकाएँ सिद्ध कीजिए जहाँ वे कोण जिनके लिए व्यंजक परिभाषित हैं न्यून कोण है। न्यून कोण का मतलब क्या हुआ? एक्यूट एंगल। एक्यूट एंगल का क्या मतलब हुआ कि जो एंगल है वो हमेशा 90 डिग्री से छोटा है। ठीक, तो इसको प्रूफ करते हैं। Question number first, cosec theta minus cot theta whole square is equal to one minus cos theta divided by one plus cos theta. ठीक, इसको क्या कर दीजिए, ओपन कर दीजिए लेफ्ट लेफ्ट हैंड साइड। तो cosec square theta plus cot square theta minus two cosec theta cot theta. ठीक, cosec square theta is equal to क्या होता है? One plus cot square theta. हाँ नहीं, ये सही नहीं है। क्यों नहीं सही है उसका कारण मैं बता दूँ। इधर क्या लिखा है? कॉस के टर्म में, तो इसको भी क्या कर देते हैं, साइन और कॉस के टर्म में ले जाते हैं। तो इसको लिख देंगे वन अपान साइन थीटा और इसको लिख देंगे cos theta by sine theta square. तो ये क्या है? One minus cos theta divided by sine theta square. Open कर दीजिए, A square plus B square minus two A B divided by sine square theta. ठीक, अब क्या कर दीजिए, वन माइनस कॉस थीटा इधर लिखा है, ठीक है, तो इसको भी ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं ज़रूरत है? वो इस वजह से नहीं ज़रूरत है क्योंकि हमें लेफ्ट साइड में one minus cos theta denominator वो न्यूमरेटर में चाहिए अंश में, इस वजह से साइन स्क्वायर थीटा इसको डायरेक्ट लिखते हैं, one minus cos square theta, cos theta का whole square, sine square theta को क्या लिख दें, one minus cos square theta, A minus B A plus B, इसको आप क्या लिख सकते हैं, वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, और इसको लिख दीजिए one minus cos theta into one plus cos theta, minus वाला स्क्वायर से कैंसिल, तो one minus cos theta divided by one plus cos theta, this is right hand side. बात समझ में आ गई? हमने कैसे जाना कि इसको ऐसे ब्रेक करना है? देखिए राइट साइड में क्या लिखा है, जो लिखा है उसी को लाने का प्रयास कीजिए। वन माइनस कॉस थीटा लिखा है, यहाँ पर already one minus cos theta है तो हम इसको नहीं छेड़ते हैं, सिर्फ नीचे वाले के साथ प्ले करना है। तो उसको हम क्या कर दीजिए, उसको उसी के टर्म में ले जाइए जैसे वो लिखा है, ठीक। तो यहाँ पर कॉस है तो हमने साइन को क्या कर दिया, कॉस के टर्म में ले गए, अपने आप कैंसिल हो गया और आंसर आ गया, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, सेकंड क्या है, cos A divided by one plus sine A plus one plus sine A divided by cos A is equal to क्या दिया है, टू सेक ए। सेक ए का मतलब क्या हुआ, वन अपान कॉस ए, मतलब ये क्या लिखा है, टू बाई कॉस ए, ठीक। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, cos square A plus one plus sine square A plus two sine A divided by cos A plus sine A cos A. यहां पर क्या आया, लेफ्ट साइड, ये लेफ्ट साइड हम चल रहे हैं। क्या कीजिए, sine square theta plus cos square theta one, one plus one two, तो ये लिखा है two plus two sine A, और ये क्या लिखा है, कॉस ए को कुछ मत कीजिए, क्यों, क्योंकि यहाँ पर कॉस ए ही लाना है। यहाँ पर लिखा है one plus sine A, two common ले लीजिए तो वन प्लस साइन ए कॉस ए कॉमन था ही, वन प्लस साइन ए, ये और ये कैंसिल, तो क्या बचा टू अपान कॉस ए, तो इसको क्या लिख दीजिए टू सेक ए। बहुत ही चीज़ें आसान है, ठीक। ये तभी होगा जब आपको ये आइडेंटिटीज आती होंगी, साइन और कॉस और इनमें सब में रिलेशन पता होगा तब आएगा, ठीक। कहीं कोई दिक्कत हो तो पूछिएगा। Third number, third number question क्या कह रहा है, Tan theta divided by one minus cot theta plus cot theta divided by one minus tan theta is equal to one plus sec theta cosec theta. ठीक, जरा राइट साइड को ब्रेक कर देते हैं। सेक थीटा मतलब कॉस थीटा और cosec theta is equal to one upon sine theta. तो ये क्या लिखा है, one upon sine theta cos, cos theta, ये लाना है हमें। ठीक, तो इसको साइन और कॉस में ब्रेक कर दीजिए, तो लेफ्ट हैंड साइड लिखेंगे, टेन थीटा को क्या लिखेंगे, sine theta divided by cos theta upon one minus cos theta divided by sine theta plus ये हो जाएगा cos theta divided by sine theta one minus sine theta divided by cos theta. ये क्या हो गया, sine theta divided by cos theta into sine theta sine theta minus cos theta plus cos theta divided by sine theta into cos theta divided by cos theta minus sine theta. ठीक, ये क्या है, ऊपर लिखा साइन स्क्वायर थीटा, ठीक, और नीचे क्या लिखा है, cos theta sine theta minus cos theta. ये लिखा है कॉस स्क्वायर थीटा, ये क्या है sine theta cos theta minus sine theta. ठीक, एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, one upon sine theta cos theta sine theta minus cos theta. ठीक, ठीक है।
यहाँ पर क्या बचा? साइन थीटा, यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा sine square theta into sine theta, और यहाँ पर क्या बचा? Cos theta, cos square theta into cos theta. ठीक, अब क्या बचा? One minus cos square theta. कुछ चेंज हो सकता है। A cube minus B cube, तो one upon sine theta cos theta sine theta minus cos theta. इसको A cube minus B cube लिखा है तो इसको ए माइनस बी फिर हो जाएगा ए स्क्वायर। फार्मूला क्या है A cube minus B cube का? A minus B A square plus B square plus A B. A cube minus A square B plus A square B, ठीक है, ए बी स्क्वायर प्लस में माइनस में ए बी स्क्वायर, ठीक है, ये हो गया। फिर साइन स्क्वायर थीटा यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta, two यहाँ पर नहीं रहेगा। हमने यही वाला फार्मूला अप्लाई कर दिया। ये लिखा है ए क्यूब और ये लिखा है बी क्यूब, ये अप्लाई कर दिया। जैसे अप्लाई करेंगे ये और ये कैंसिल, तो आगे क्या बचा, आगे बचा है one upon sine theta cos theta, ये हो गया one plus sine theta cos theta. इसको अंदर ले जाइए तो ये बचा one upon sine theta cos theta plus one, तो इसी को लिख सकते हैं one upon cosec theta into sec theta. यही आपको प्रूफ करना है। ये है राइट साइड, ठीक है। तो क्वेश्चन देख करके घबराना नहीं है, आपको क्या करते जाना है, साइन और कॉस में तोड़ करके सॉल्व करते जाना है। फोर्थ क्वेश्चन अभी देख लेते हैं कितने क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन इसके बाद नेक्स्ट क्लास में करेंगे, तो अभी थर्ड तक ही कीजिए, उसके बाद नेक्स्ट क्लास में करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या करेंगे, इसके अगले एक्सरसाइज करेंगे और फिर ये चैप्टर हमारा ख़त्म हो जाएगा। खूब अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और मेहनत करते रहिए, प्रैक्टिस कीजिए। धन्यवाद।